हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आज का व्लॉग भी आप सबको बहुत अच्छा then interesting भी लगेगा। तो आज का व्लॉग जो है करेले के हवाले से है, जो कि बहुत से लोगों को बहुत अच्छा लगता है, बहुत से लोगों को नहीं पसंद होता है, ख़ास तौर पे बच्चों को बिल्कुल भी नहीं पसंद होता है। मगर ये ऐसा तरीका है कि उम्मीद है कि बच्चे भी आपके खाएंगे और बड़े भी बहुत शौक़ से और इंटरेस्टिंग से खाएंगे। ये जो शुगर के पेशेंट के लिए बहुत बहुत ज़रूरी होता है, शुगर के पेशेंट के लिए बहुत अच्छी ये है, वो अगर अच्छी तरीके से इस्तेमाल करें तो ठीक है जी। वो अपने हाथ पैरों में लगाएं अगर उनकी शुगर हाई है तो। और बहुत अच्छा इंसुलिन का ये काम करता है, बहुत अच्छा ये चीज़ है जो कि मैं आपको 20 मिनट में बनाना सिखाऊंगी। अच्छी तरह इसको कटिंग करना है, karela एक बराबर होना चाहिए, then उसकी साइज़ को आपको बहुत अच्छी तरीके से कटिंग करना है। आप देख सकते हैं उसकी बीज को हम साइड पे रख देंगे क्योंकि जब बीज मुंह पर आएगी तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए इसकी जो सीड है बीज जो कि हम इसको काट के साइड में कर देंगे ताकि आपको मुंह पर ना आए, और मुंह पर आता है तो अच्छा नहीं लगता है, ख़ासतौर पे बच्चों को तो वो इतनी मुश्किल से वो खाएंगे, बीज आ जाएगा बिल्कुल ही भी नहीं खाएंगे। तो या आप कटिंग देख सकते हैं, बिल्कुल एक साइज़ पे कटिंग है, सेम आपको ऐसी करना है। बीज को हमने, आप देख सकते हैं कि बीज को हमने साइड कर दिया। करेले को हाफ पानी लेकर आप इसको अच्छी तरह वॉश कर लेना और थोड़ी देर उसमें रखना ताकि इसकी कड़वाहट कम हो सके, ठीक है जी। कड़वाहट कम हो जाएगी, उसके बाद हम इसको ड्राई में रख देंगे। ड्राई मतलब कि सूखने के लिए रख देंगे, जब तक कि वो सूखेगा, जब तक आप गीले में नहीं आपको डालना है, आप जब तक इसको ड्राई नहीं करेंगे, जब तक कि आपको इसको सुखाएंगे नहीं, जब तक कि आपको इसको खाने में नहीं चढ़ाना, जब तक कि हम आलू कट कर देंगे। आलू की साइज़ देख सकते हैं आप कितने अच्छी तरीके से आलू की साइज़ कटना है। कम से कम हमने दो आलू लिया था और उसको अच्छी तरह से कट कर लिया था गोल साइज़ के, जैसे karela हमने काटा है सेम वैसे ही हमें आलू की साइज़ काटनी है, सही है। और इसको अच्छी तरीके से ऑयल में फ्राई कर लेना है, क्रंची फ्राई करना है ताकि क्रंची रहे, क्रंची रहे चीज़ें, और बहुत अच्छी तरीके से इसको सॉफ्ट फ्राई करना है, बिल्कुल डार्क नहीं करना क्योंकि हमें karela में भी पकाना होगा। दो हमने ऑनियन लिया है, दो हमने प्याज लिया है, उसको अच्छी तरीके से हमने आलू की फ्राई वाले में प्याज को भी हमने अच्छी तरीके से ब्राउन करना है, लाइट ब्राउन करना है, डार्क ब्राउन नहीं करना है हमें। पाँच से छः मिर्ची ले लेंगे, उसको भी प्याज के साथ हम ब्राउन कर लेंगे, लाइट ब्राउन, ठीक है जी। लाइट ब्राउन कर लेंगे और उसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। यहाँ पर हमारा जो कि ये लाइट ब्राउन हो चुका है, हमारा यहाँ पर karela भी ड्राई हो चुका है। उसके बाद हम सारे अपने karela जो है इसमें शिफ्ट कर देंगे प्याज वाला में, जो कि हल्की सी प्याज का आप कलर देख सकते हैं, बिल्कुल ब्राउन नहीं हुआ है क्योंकि हमें karela के साथ भी पकाना है। Karela एक ज़रा टूटना नहीं चाहिए, चम्मच को लाइट हाइट से चलाएं, ठीक है जी।
उसके बाद इसको अच्छी तरीके से करेले को भून देना है बार बार चम्मच नहीं चलाना है। हमने टमाटर कितना लिया है? टमाटर भी हमने दो लिया है, इसको अच्छी तरीके से कट कर लेना है और फिर इसको karela के साथ भुनाई कर लेना है ताकि दोनों चीज़ सॉफ्ट हो जाए। ठीक है जी, अब हम मसाले की तरफ़ आ गए।
तो जी अब हम आ गए हैं मसाले की क्वांटिटी की तरफ।
मसाला जो कि हमारा मसाले की क्वांटिटी हमें लेना है हाफ़ स्पून हल्दी, हाफ़ स्पून नमक, हाफ़ स्पून नमक बल्कि आप हस्ब ज़ायका ले लें क्योंकि करेले की भी कड़वाहट अच्छी खासी होती है तो आप अपने हस्ब ज़ायका ले लें नमक, सॉल्ट आप हस्ब ज़ायका ले लें। उसके बाद लाल मिर्च हमें लेना है हाफ़ टेबल स्पून कुटी हुई मिर्च लेनी है हमें ताकि हमें स्पाइसी भी हो और क्रंची भी हो। फिर साथ ही हम अपना जो आलू फ्राई करके डाले थे वो भी इसमें कन्वर्ट कर देंगे और इसको अच्छी तरह से सबको मिला के भून देंगे। आप करेले का कलर देख सकते हैं, माशाल्लाह कितना प्यारा है। ज़रूर इसको ट्राई करिएगा, वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपना प्यार और अच्छी तरीके से आप लोग दिखाते रहें। उम्मीद है कि आप सबको करेले की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। 20 मिनट में karela तैयार हो जाएगा। उसके बाद हम इसको ढाँक देंगे हाफ।
पहले आप इसको फुल आंच में फ्राई कर लेना है, उसके बाद आपको पाँच मिनट तक इसको कवर कर लेना, इसको अच्छी तरह कवर कर लेना है। जब हमने पाँच मिनट के बाद इसको निकाला है आफ्टर, तो इसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा आ चुका है, जो कि इसको अच्छी तरह भुनाई हो चुका है, सब कुछ गल गल चुका है, karela, आलू, टमाटर सब कुछ कट चुका है और बहुत अच्छे तरीके से इसका फेस आया है। लुक भी मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। 20 मिनट में यकीन माने हमारा karela बिल्कुल तैयार हो चुका है और उम्मीद है कि आप सबको भी बहुत अच्छा लगेगा और आपके बच्चों को भी बहुत अच्छा लगेगा। स्लो स्लो आपको स्पून चलाना है ताकि आपके करेले की साइज़ टूट ना जाए। अभी भी हमारा आँच खुला हुआ है, देख सकते हैं आप, देखिए बबली बबल आ रहे हैं करेले में और बहुत अच्छे तरीके से तैयार हुआ था। और ज़रूर ट्राई करिएगा, अच्छे लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ आप लोग रिप्लाई भी किया करें। Then उसके बाद आप लोग करेले की सब्ज़ी और जो चीज़ों की फरमाइश है वो भी बताया करें और इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर हमारा karela मिनटों में तैयार हो चुका है, ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। और
karela बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है और मैं ख़ुद नहीं खाती हूँ थी karela, मगर ये जो बना था बहुत ज़ायके का बना था और मैंने ज़रूर चखा भी था और अच्छे तरीके से मैंने खाया भी था और बहुत अच्छे तरीके से। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैंने डिश आउट कर दिया है और अचार के साथ खाएं इसको, चावल के साथ खाएं, बहुत ज़बरदस्त एंड then मज़ा भी आएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से गल चुका है। अब हम आ गए हैं दाल की सिलेक्शन में। दाल जो हमने लिया है मूंग मसूर की दाल, अच्छी तरीके से चुन कर इसको अच्छे से बॉल में पानी डाल के इसको भिगो दें।
मूंग मसूर की
भिगोने के बाद आप इसके भिगोने के बाद दोनों दाल को गलाएं।
गलाने के साथ साथ हम इसको इसमें मसाला भी इंक्लूड कर देंगे। हाफ़ टेबल स्पून नमक, जो कि आप हस्ब ज़ायका लें, हाफ़ से भी कम लें। हाफ़ टेबल स्पून आप कुटी हुई मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून मिर्ची, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी। लाइट मिर्ची रखिएगा क्योंकि दाल यहाँ पर हमने इसका वो बनाया तड़का। तड़के में हमने लहसुन लिया, ज़ीरा लिया है और साबित मिर्ची ली है और प्याज लिया है। प्याज को अच्छी तरह चॉप करके इसका हम तड़का बनाएंगे। तड़का भी आप देख सकते हैं बड़ा ज़बरदस्त तड़का बन रहा था। यहाँ पर हम अच्छी तरह प्याज ब्राउन किए, देन उसके बाद हमने मिर्ची, साबित मिर्ची हमने इसको अच्छी तरीके से भुनाई की है और ये हल्के से आंच पे ऑयल पे हमने बुनाई किया और यहाँ पर हमने तड़का शिफ्ट कर दिया है और यहाँ पर हमने खाना स्टार्ट कर दिया है, जो कि चावल, दाल और मिक्स सब्ज़ी भी बनी थी घर पे, उसकी भी व्लॉग मैं आप सबको दिखाऊंगी ज़रूर। और अचार लिया है, karela लिया है। उम्मीद है कि आप सबको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। खाना बहुत जायके का बना था, बिरयानी खा करके और बहुत सी चीज़ें खा करके इंसान थक जाता है, तो सब्ज़ी भी बहुत जायके। तो यहीं पर वीडियो का एंड करती हूँ। रखें अपना बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद। अल्लाह हाफिज़।